अंतरिक्ष बहुत बड़ा और अनंत है। हमारा ज्ञान अंतरिक्ष के बारे में बहुत ही कम है। बहुत कुछ ऐसा है अंतरिक्ष के बारे में जो हम नहीं जानते। ऐसे में कई ऐसे किस्से कहानियाँ जन्म ले लेती हैं जो दुनिया को सच लगने लगती हैं। और कई बार तो ऐसा लगता है कि हमसे कुछ सच छुपाने का षड्यंत्र किया जा रहा है और ऐसे में ही कुछ कहानियों का जन्म होता है जिन्हें Conspiracy Theories भी कहते हैं। दोस्तों, Conspiracy थ्योरी कुछ ऐसे किस्से कहानियाँ हैं जिनका कोई ठोस आधार नहीं होता, पर हमारी उस विषय में कम जानकारी की वजह से ये कहानियाँ हमें सच लगने लगती हैं। आज मैं आपको हमारे सौरमंडल से जुड़े कुछ ऐसे ही पाँच Conspiracy Theories के बारे में बताऊँगा जिन्होंने आम जनता और वैज्ञानिक जगत में काफ़ी वाद विवाद पैदा किया। दोस्तों, इनमें से कोई भी बात पूरी तरह सच नहीं है। ये वीडियो सिर्फ आपकी जानकारी और मनोरंजन के लिए है। दोस्तों, आप देख रहे हैं SMARTTECHNOBiZ, मेरा नाम है राजीव रंजन कुमार। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं पहले Conspiracy थ्योरी से। नंबर एक पर है ब्लैक नाइट उपग्रह। आज के वैज्ञानिक दौर में कई देश अपनी सूचना और अन्य वैज्ञानिक उपयोग के लिए अंतरिक्ष में उपग्रह छोड़ रहे हैं, लेकिन क्या आप किसी ऐसे उपग्रह के बारे में जानते हैं जो पिछले तेरह हजार सालों से धरती की परिक्रमा कर रहा है? Conspiracy थ्योरिस्ट के हिसाब से एक कृत्रिम उपग्रह है जो पिछले तेरह हजार सालों से पृथ्वी की परिक्रमा ध्रुवीय कक्षा में कर रहा है। उनका मानना है कि या तो ये किसी एलियन यानी कि परग्रही टेक्नोलॉजी का है या फिर किसी प्राचीन विकसित सभ्यता द्वारा स्थापित किया गया है। Conspiracy थ्योरिस्ट का मानना है कि ब्लैक नाइट उपग्रह का अस्तित्व का पता अठारह सौ निन्यानवे में ही चल गया था, जब निकोला टेस्ला एक रेडियो एक्सपेरिमेंट कर रहे थे और उन्हें एक रेडियो सिग्नल प्राप्त हुआ था। और उनका मानना था कि ये रेडियो सिग्नल अंतरिक्ष से आ रहा है और किसी विकसित सभ्यता द्वारा भेजा जा रहा है। Conspiracy थ्योरिस्ट का मानना है कि जो सिग्नल उन्हें मिला था वो ब्लैक नाइट उपग्रह से ही आया था। उन्नीस सौ चौवन में भी कई समाचार पत्रों ने भी ये खबर छापी थी कि यूएस एयरफोर्स को संकेत मिले हैं कि दो कृत्रिम उपग्रह धरती का चक्कर लगा रहे हैं। Conspiracy थ्योरी सिर्फ किस्से कहानियों पर ही निर्भर नहीं है, उनका मानना है कि इसका एक पुख्ता सबूत तस्वीर के रूप में भी मौजूद है। उन्नीस सौ अंठानवे में S T S eighty eight mission द्वारा खींची गई एक तस्वीर में अंतरिक्ष में एक अनजान उड़ती हुई चीज दिखाई गई है, जिस पर दावा किया जा रहा है कि ये ब्लैक नाइट उपग्रह का ही तस्वीर है। ब्लैक नाइट उपग्रह के अस्तित्व का कोई ठोस सबूत नहीं है, इसलिए अभी भी वाद विवाद का विषय है। और जो तस्वीर सामने आई है उसका भी स्पष्टीकरण दिया गया है कि ये तस्वीर एक थर्मल ब्लैंकेट की है जो कि एक एंडिएवर स्पेस शटल के कर्मी दल द्वारा काम करते वक्त अंतरिक्ष में छूट गया था। नंबर दो पर है निबुरु। अगर आपने हाल ही में स्पेस से जुड़ी हुई खबरें पढ़ी हैं तो आपने ये जरूर सुना होगा कि वैज्ञानिकों को हमारे सौरमंडल में एक नए ग्रह मिलने के संकेत मिले हैं। अब ये ग्रह है या नहीं ये तो भविष्य में पता चलेगा, पर एक ऐसा ही ग्रह कॉन्स्पिरेसी थ्योरी की दुनिया में छाया हुआ है जिसे ज़्यादातर लोग निबुरु के नाम से जानते हैं। निबुरु या फिर प्लैनेट एक्स की चर्चा सबसे पहले उन्नीस सौ पंचानवे में नैन्सी लीडर ने किया था। Nancy Lieder Zeta Talk website की संस्थापक हैं। इनका कहना है कि ये परग्रहियों के साथ संपर्क साध सकती हैं और उनका कहना है कि वो ये इसलिए कर पाती हैं क्योंकि परग्रहियों ने उनके दिमाग में एक संचार उपकरण लगाया था और ऐसा उन्होंने इसलिए किया था क्योंकि वो मानव जाति को आ रहे खतरों की चेतावनी देना चाहते थे। और उनके मुताबिक एक विशाल ग्रह पृथ्वी से टकराएगा या फिर उसके पास से गुजरकर उसके ध्रुवीय क्षेत्र में बदलाव कर देगा, जिससे धरती पर जीवन समाप्त हो जाएगा। इस ग्रह को शुरू में नैन्सी लीडर ने प्लैनेट एक्स का नाम दिया था, पर बाद में ये निबुरु के नाम से भी जाना जाने लगा। निबुरु शब्द ज़ारिया सचिन की किताब ट्वेल्थ प्लैनेट से आया है। ज़ारिया सचिन एंशिएंट एस्ट्रोनॉट थ्योरी के समर्थक हैं। उन्होंने प्राचीन बेबीलोनिया की धार्मिक लिपि की व्याख्या करते हुए ये बताया है कि एक विशाल ग्रह है जिसे निबुरु या फिर मार्दुक के नाम से जाना जाता है और ये हर 3000 साल पर धरती के पास से गुजरता है और इस समय के दौरान उस ग्रह पर रहने वाले निवासी धरती के निवासियों के साथ संपर्क कर सकते हैं। इस ग्रह के लोगों को सचिन ने अनुनाकी का नाम दिया है। उन्नीस सौ छियानवे में नैन्सी लीडर ने अपने वेबसाइट पर प्लैनेट एक्स को निबुरु के साथ जोड़कर बताया है, पर सचिन ने इस बात से साफ इनकार किया है कि निबुरु का प्लैनेट एक्स से कुछ लेना देना है। कॉन्स्पिरेसी थ्योरिस्ट का यह भी मानना है कि नासा और सरकार प्लैनेट एक्स या निबुरु के अस्तित्व को दुनिया से छुपा रही है, क्योंकि वो नहीं चाहते कि इस खबर से दुनिया में अफरा तफरी फैले। पर इस कॉन्स्पिरेसी थ्योरी को तोड़ना आसान है, क्योंकि अगर इतना बड़ा कोई ग्रह धरती के पास आ रहा होता तो अब तक वो लोगों को दिख जाता। और इस ग्रह से धरती के तबाही की भविष्यवाणी करने वालों की बात भी कई बार गलत साबित हुई है। इस ग्रह से टकराने की सबसे पहली भविष्यवाणी 2003 की की गई थी, लेकिन जब कुछ नहीं हुआ तो इसे 2012 के विनाश के साथ जोड़कर दिखाया गया। लेकिन अब तक निबुरु का कोई पता नहीं है, तो ये कहना गलत नहीं होगा कि ये कॉन्स्पिरेसी थ्योरी कोई आधार नहीं रखती है। नंबर तीन पर है एलियन कॉमेट यानी कि परग्रही धूमकेतु। हाल ही में यूरोपियन स्पेस एजेंसी ने एक कॉमेट यानी कि एक धूमकेतु 67P पर फिले लैंडर को लैंड किया और ये विज्ञान जगत का एक ऐतिहासिक दिन था। पर इतनी जल्दी और अचानक से इस परियोजना पर काम शुरू करने की वजह से कई कॉन्स्पिरेसी थ्योरिस्ट को इसमें षड्यंत्र की बू आ रही थी। उनका कहना है कि इतनी बड़ी स्पेस एजेंसी अरबों डॉलर खर्च करके सिर्फ एक कॉमेट यानी धूमकेतु पर एक छोटा प्रोब लैंड करने के लिए और कुछ तस्वीरें लेने के लिए मिशन क्यों भेजेगी। और उनका सवाल ये भी था कि उन्होंने सिर्फ इसी कॉमेट, इसी धूमकेतु को क्यों चुना, जबकि अंतरिक्ष में कई ऐसे धूमकेतु हैं।
कई लोगों का मानना है कि इस मिशन का मकसद दरअसल कुछ और ही था। कहा जाता है कि यूरोपियन स्पेस एजेंसी को इस कॉमेट से कुछ अजीब सिग्नल मिल रहे थे और उन्होंने इस कॉमेट के व्यवहार में भी कुछ अजीब देखा था, जैसे कि ये अंतरिक्ष में अपने आप अपनी दिशा बदल रहा था और इस बात से उन्हें लग रहा था कि मानो ये एक परग्रही अंतरिक्ष यान है। और Conspiracy थ्योरिस्ट मानते हैं कि ये मिशन परग्रहियों के साथ संपर्क साधने की एक कोशिश थी। नंबर चार पर है प्रोजेक्ट लूसीफर। बृहस्पति को एक फेल स्टार कहा जाता है। माना जाता है कि अगर बृहस्पति के पास थोड़ा और वजन होता तो बृहस्पति परमाणु संलयन यानी कि न्यूक्लियर फ्यूजन में सक्षम होता और हमारे सौरमंडल में दो सूरज होते। और वैज्ञानिकों के मुताबिक ऐसा करने के लिए बृहस्पति को पचहत्तर गुना बड़ा होना होगा। लेकिन Conspiracy थ्योरिस्ट का मानना है कि इस वजन की कमी को परमाणु ईंधन से पूरा किया जा सकता है। उनका मानना है कि अगर बृहस्पति पर परमाणु विस्फोट किया जाए तो इससे एक रासायनिक प्रतिक्रिया शुरू हो जाएगी जो बृहस्पति पर न्यूक्लियर फ्यूजन शुरू कर सकता है और उनका मानना है कि नासा ऐसा कर रहा है। 7 दिसंबर उन्नीस सौ पंचानवे को गैलीलियो पहला अंतरिक्ष यान बन गया जो बृहस्पति की कक्षा में स्थापित हो पाया। सूरज से इतनी दूर सूरज की रोशनी किसी भी अंतरिक्ष यान को पर्याप्त शक्ति प्रदान करने में असक्षम होती है, इसलिए गैलीलियो को परमाणु ईंधन के साथ भेजा गया था। इस यान में 17 पाउंड यानी कि 7.7 किलोग्राम प्लूटोनियम 232 मौजूद था, जो इसके लिए बिजली पैदा करने का काम करता था। गैलीलियो को बृहस्पति और उसके चांद की खोजबीन के लिए भेजा गया था, पर Conspiracy थ्योरिस्ट का मानना है कि इस मिशन का मकसद इससे ज्यादा था। गैलीलियो का मिशन के बाद बृहस्पति ग्रह में गिराया जाना था ताकि बृहस्पति के चांद इसके परमाणु ईंधन और पृथ्वी के कीटाणु से दूषित ना हो। लेकिन Conspiracy थ्योरिस्ट का ये मानना है कि नासा परमाणु ईंधन से भरा ये यान बृहस्पति में जानबूझकर गिरा रहा है ताकि रासायनिक प्रतिक्रिया शुरू हो सके और बृहस्पति को दूसरे सूरज में बदला जा सके। और नासा ऐसा इसलिए करना चाहती है क्योंकि बृहस्पति कुछ चांद पर जीवन संभव हो सकता है और उन्हें अगर पर्याप्त गर्मी मिले तो उन्हें मानव जीवन के योग्य बनाया जा सकता है। Conspiracy थ्योरिस्ट ने इस मिशन को प्रोजेक्ट लूसीफर का नाम दिया था, लेकिन ये थ्योरी पहले ही झूठी साबित हो चुकी है क्योंकि 2003 में ही गैलीलियो को बृहस्पति ग्रह में गिराया जा चुका है और अब तक बृहस्पति में कोई बदलाव नहीं हुआ है। नंबर पाँच पर है लॉस्ट कॉस्मोनॉट, खोए हुए अंतरिक्ष यात्री। यूरी गैगरिन विश्व के पहले अंतरिक्ष यात्री थे, पर कई लोगों का मानना है कि वो पहले अंतरिक्ष यात्री थे जो सुरक्षित धरती पर वापस आ पाए, लेकिन वो अंतरिक्ष में जाने वाले पहले अंतरिक्ष यात्री नहीं थे।
एक Conspiracy थ्योरी के मुताबिक रूस ने यूरी गैगरिन के अंतरिक्ष यात्रा से पहले भी कई अंतरिक्ष यात्रियों को अंतरिक्ष में भेजने की कोशिश की थी, जिसमें से दो की मौत हो गई और इनमें से एक अंतरिक्ष यात्री व्लादिमीर इलियुश धरती पर सुरक्षित लौट आए थे, पर उनका अंतरिक्ष यान गलत जगह पर उतर गया था और चाइना की गवर्नमेंट ने उन्हें बंदी बना लिया। सोवियत यूनियन की सरकार ने उस वक्त इन सब खबरों को दबा दिया था ताकि इससे उनके स्पेस प्रोग्राम का दुष्प्रचार ना हो। इन सब बातों का कोई ठोस सबूत नहीं है, पर यह Conspiracy थ्योरी कुछ घटनाओं की वजह से पनपे हैं, जिनमें से एक है एक रेडियो रिकॉर्डिंग। जुडिका और गॉडली दो भाई थे जिन्होंने इस बात का दावा किया है कि उनके पास कई सोवियत स्पेस मिशन की रेडियो संदेश की रिकॉर्डिंग मौजूद है, जिनमें से यह साफ पता चलता है कि सोवियत यूनियन ने यूरी गागरिन से पहले भी अंतरिक्ष यात्री अंतरिक्ष में भेजे थे जो हादसों का शिकार हो गए। आशा करता हूं दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो लाइक ज़रूर करें और सब्सक्राइब ज़रूर करें, क्योंकि मैं इस चैनल पर ऐसे ही साइंस और फिक्शन की बातें और साथ ही साथ टेक्निकल ट्यूटोरियल शेयर करता हूं। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।